रणबीर कपूर और Katrina Kaif का ब्रेकअप भी उन दिनों तकरीबन उतना ही सुर्खियों में रहता था जितना आज रणबीर आलिया का अफेयर रहता है। अनुराग बसु के निर्देशन में बनी फ़िल्म जग्गा जासूस की शूट के दौरान दोनों का ब्रेकअप हो गया था। तब तो इस बात पर भी सवाल खड़े होने लगे थे, क्या दोनों इस फ़िल्म का प्रमोशन साथ में करेंगे या फिर नहीं। प्रमोशनल एक्टिविटीज़ के दौरान दोनों के बीच में जो खटास थी वो साफ़ देखी जाती थी। एक इवेंट में Katrina Kaif ने रणबीर कपूर से पूछा कि क्या वे शराब पी कर आए हैं। अब रणबीर एक नई ज़िंदगी जी रहे हैं और आलिया भट्ट के साथ उनका जो रिश्ता है वो तेज़ी से आगे बढ़ता नज़र आ रहा है। हम आए दिन सोशल मीडिया पर दोनों की तस्वीरें देखते ही रहते हैं। अयान मुखर्जी की फ़िल्म bramhastra की शूटिंग के दौरान दोनों करीब आ गए और अब तो एक दूसरे के परिवारों से भी घुलना मिलना शुरू हो गया है। हाल ही में रणबीर कपूर की एक्स गर्लफ्रेंड Katrina Kaif और आलिया भट्ट एक दूसरे के सामने पड़ गई। मौका था शाहरुख खान की दिवाली पार्टी का, जब दोनों यहाँ पहुँची थी। एक रिपोर्ट की माने तो उसके अनुसार कटरीना इवेंट में आलिया के सामने असहज होती नज़र आई थी। सूत्रों के मुताबिक ऐसा नहीं है कि आलिया और Katrina Kaif एक दूसरे की आँखों में आँखें डालकर बात नहीं कर सकती या फिर एक दूसरे को देख नहीं सकती, लेकिन इतना तो तय है कि वह दोस्त नहीं है। रिपोर्ट के अनुसार इवेंट में ज़्यादातर वक्त दोनों अलग-अलग ग्रुप्स में ही घूमते नज़र आई थी। इतना ही नहीं, आलिया के वहाँ रहने के दौरान कटरीना वहाँ से पहले ही निकल गई। वैसे रणबीर कपूर से कनेक्शन की वजह से जब भी किसी इवेंट में कटरीना और आलिया की मौजूदगी होती है तो लोगों की नजरें इन दोनों पर ही होती है, लेकिन कहीं ना कहीं कयास लगाए जा रहे हैं कि आलिया और रणबीर कपूर दोनों साथ में बहुत ही अच्छे लगते हैं, दोनों का जो रिलेशनशिप है वो बहुत ही प्यारा है और जल्द ही ये दोनों सितारे शादी करने वाले हैं। हाल ही में निक जोनस और प्रियंका चोपड़ा और दीपिका पादुकोण और रणवीर सिंह की शादी होने वाली है। इसकी खबरें पूरे तरीके से सच हैं, लेकिन अगर हम बात करें रणबीर कपूर और आलिया भट्ट की तो ये दोनों का, इन दोनों का जो रिलेशन है कहीं ना कहीं आप देखेंगे तो बहुत ही ज्यादा सच्चा लगता है और जल्द ही ये दोनों शादी भी कर सकते हैं। तो हम जल्द लेके आएँगे इन्हीं से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट के साथ। Thank you so much, keep watching Todez for more videos. Channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। इसके साथ साथ प्ले स्टोर पे जरूर जाएँ और Todez की ऐप को जरूर डाउनलोड करें।